मटर लगिन माटी रहे चाहिए बढ़िया पानी निस्कैया हलुक उपजाऊ माटी। यदि आमत माटी है तो एक महीना आगे है उकर में चूना के भुरेक देव, तले उकर तैयारी करू फसल लगाए कर। उन्नत प्रभेद है अगायत लगिन आरकेल, मध्यम लगिन पूसा प्रगति, पीएम 113, काशी नंदिनी, आजाद पी एक लगाए कर विधि दर बनाए के सोझे सोच बुन देख चाहिए। बिहिन बुने कर बेरा बढ़िया बेरा है सितंबर से नवंबर और बिहिन कर दर है 100 किलोग्राम प्रति हेक्टर। अब लगाए कर दूरी कैसन रहे चाहिए, कितना रहे चाहिए। दर से दर कर दूरी 30 से 45 सेंटीमीटर और पौधा से पौधा कर दूरी 6 से 10 सेंटीमीटर रहले बेस रही। माइंद और उर्वरक कर मात्रा प्रति हेक्टर गोबर माइंद 200 से 250 क्विंटल, नेत्रजन 40 किलोग्राम, स्फुर 80 किलोग्राम और पोटास 40 किलोग्राम प्रति हेक्टर रखे चाहिए। पटायक लागिन कैसन करे है, हलुक दोमट माटी में यदि लगाए ही तो 8 से 10 दिन में इके पटायक चाहिए और यदि भारी दोमट माटी में लगाए ही तो इके 12 दिन में जरूर पटाए देवे। पौधा कर संरक्षण, यदि इकर में पिलवा लागत है, बीमारी होत है तो इकर संरक्षण करे लागिन जैसन रोरेमन दलहनी फसल में संरक्षण कर रही बस उसने संरक्षण मटरो लागिन करे खे रोरे के। इकर से रोरेमन के उपज भेटाई 80 से 120 क्विंटल। तो देखो मटर कर खेती यदि ऐसन करत ही रोरेमन तो रोरे के मटर बढ़िया भेटाई और खायको में बेस लगे।